अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों आज की इस video में आपको Ek Aisi bacchi का walkya सुनाने वाले हैं जो बचपन में पाँच साल की उम्र में ही मां बन गई। लेकिन ऐसा कैसे और कब हुआ, ये जानने के लिए video को Aakhir Tak Jarur dekhte rahen और video को like और channel को subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए देखते हैं ये video. Peru के एक शहर में लीना मरीना को उसकी मां इमरजेंसी में फौरन अस्पताल ले गई। लीना का ताल्लुक एक देहाती इलाके से था और उसकी मां को यह समझ नहीं आ रहा था कि उसकी बेटी के साथ आखिर ये क्या हो रहा है। मां काफी परेशान थी और उसके परेशान होने की वजह ये थी कि उसकी बेटी का दिन ब दिन जो पेट था वो बढ़ता ही जा रहा था और उसको देखकर ये लगता था कि जैसे ये बच्ची हामला यानी कि प्रेग्नेंट है। लेकिन परेशानी की बात ये थी कि इस बच्ची की उम्र सिर्फ और सिर्फ पाँच साल की थी। प्यारे दोस्तों, इस बच्ची का ताल्लुक एक देहात से था और इसमें इतना शऊर भी नहीं था कि पाँच साल बच्ची कैसे हामला हो सकती है, बल्कि सबने यकीन कर लिया था कि ये बच्ची हामला ही है और हर तरफ से आवाज गूंज रही थी कि इस औरत की बेटी पर किसी जिन्न का साया है और उसने इस लड़की को हामला कर दिया है। तो प्यारे दोस्तों, क्या ये बच्ची वाकई हामला थी और अगर ये हामला नहीं थी तो उसका पेट इतना बढ़ क्यों रहा था और जब डॉक्टर्स ने इसकी जांच की तो उसमें से क्या निकला, इसके बारे में हम आपको इस video में आगे बताएंगे। लेकिन उससे पहले इस video को like करना मत भूलिएगा। प्यारे दोस्तों, कई रोज से ये लड़की लीना अपनी मां से पेट दर्द की शिकायत कर रही थी, लेकिन मां को ऐसा लगा कि ये कोई ज्यादा बड़ी परेशानी नहीं है। मां ये सोच रही थी कि हो सकता है कि इसने ऐसा कुछ खा लिया हो जिसकी वजह से इसके पेट में दर्द हो रहा है। लेकिन जैसे जैसे दिन गुजरते गए, लड़की की हालत न सिर्फ दिन ब दिन खराब होती जा रही थी बल्कि उसके पेट का साइज भी बढ़ता जा रहा था। तो आखिरकार लीना की मां उसको डॉक्टर चराडो के पास ले गई। लीना को जब डॉक्टर चराडो ने पहली मर्तबा देखा तो उसे भी यही लगा कि इसके जिस्म में शायद कोई ट्यूमर है। लेकिन डॉक्टर चराडो ये सोच रहा था कि ट्यूमर इतना बड़ा नहीं हो सकता, तो अगर ये ट्यूमर नहीं है तो फिर शायद ये हामला ही है। लेकिन पांच साल की बच्ची हामला कैसे हो सकती है? तो डॉक्टर ने फौरन मशीनों की मदद से लीना के दिल की धड़कन चेक की। डॉक्टर ने कई मर्तबा लीना के दिल पर जब स्टेथोस्कोप लगाकर चेक किया तो उसे कई बार लीना के धड़कन के साथ दूसरे धड़कन की आवाजें भी महसूस हो रही थी। डॉक्टर को लगा कि शायद ये उसका वहम है, इसी वजह से उसने इस धड़कन पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन डॉक्टर को भी इस बीमारी के बारे में कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो धड़कन भी लगातार महसूस हो रही थी। चुनांचे उसने लीना को अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए भिजवा दिया। डॉक्टर ने लीना के पेट पर जब अल्ट्रासाउंड मशीन का स्कैनर रखा और जब उसने स्क्रीन की तरफ देखा तो उसकी हैरत की इंतहा न रही। वो हैरान रह गया क्योंकि अल्ट्रासाउंड मशीन के मुताबिक लीना के पेट में कोई ट्यूमर नहीं था बल्कि लीना प्रेग्नेंट थी। लेकिन ये कैसे मुमकिन था, क्योंकि उसकी उम्र तो महज पांच साल की थी। इतनी उम्र में तो कोई बच्ची बालिग तक नहीं होती, तो लीना किस तरह से पांच बरस की उम्र में ही मां बन सकती है? ये इंतहाई हैरान और परेशान कुन मामला था। आखिरकार डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट निकाली और उसकी मां को भी आगाह किया कि इस रिपोर्ट के मुताबिक तुम्हारी पांच साल की बेटी लीना मां बनने वाली है।
अब डॉक्टर की मेज पर अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट पड़ी हुई थी, लेकिन ना ही वो डॉक्टर इस रिपोर्ट को मानता था और ना ही लीना की मां इस बात को मानने के लिए तैयार थी कि यह हकीकत है। डॉक्टर चेराडो ने लीना की मां को उम्मीद दिलाई कि शायद हमारी अल्ट्रासाउंड मशीन में कोई खराबी हो चुकी है, लिहाजा आप किसी दूसरे अस्पताल में जाकर दोबारा अल्ट्रासाउंड करवा लीजिए और उसकी रिपोर्ट बता देगी कि वाकई लीना मां बनने वाली है या कोई और मामला है। डॉक्टर चेराडो को भी इस केस में अब दिलचस्पी हो चुकी थी, इसलिए वो खुद लीना को उसकी मां के साथ दूसरे हॉस्पिटल ले गया और वहां एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर ने लीना का चेकअप किया और कहा कि ये पांच साल की बच्ची हकीकत में हामला है। उन्होंने भी ये बताया कि इस बच्चे का हमल ठहरे हुए सात महीने का अरसा गुजर चुका है और अब सिर्फ दो महीनों के बाद आपकी पांच साल की बेटी खुद किसी बच्चे की मां बन जाएगी। सबके सामने सवाल ये था कि आखिर लीना प्रेग्नेंट कैसे हुई, और वहीं लीना का पेट इस कदर बढ़ चुका था कि अब डॉक्टर का कहना था कि लीना की मौत भी हो सकती है, क्योंकि उसकी उम्र पांच साल है और उसका जिस्म इजाजत नहीं देता कि वो इतने बड़े पेट के साथ रहे। कुछ वक्त बाद लीना के पेट का ऑपरेशन किया गया तो डॉक्टर ने देखा कि अंदर वाकई एक मासूम जान मौजूद थी। लीना ने एक सेहतमंद बच्चे को जन्म दिया और अब इसकी अपनी जान भी एक खतरे से बाहर थी। मां और बच्चे दोनों की सेहत को देखते हुए उन्हें अस्पताल से जाने की इजाजत दे दी गई। उन्होंने इस बच्चे का नाम डॉक्टर जेराडो का काम और उससे मुतासिर होकर जेराडो ही रख लिया। दोस्तों, वीडियो पसंद आ रही हो तो इस video को लाइक करते रहे। उसके बाद भी डॉक्टर जेराडो इस केस से पीछे नहीं हटे, बल्कि मुसलसल इस पर तहकीक जारी रखी। इसके बाद लीना को कई साइंसदानों के यहाँ टेस्ट के लिए भी ले जाया गया और आखिरकार डॉक्टर जेराडो और उसकी टीम इस नतीजे पर पहुंची कि तीन साल की उम्र में ही लीना के जिस्म में बालिग खवातीन की तब्दीलियां शुरू हो गई थी और पांच साल की उम्र में उसके पेट में वो तमाम अज्जा बन चुके थे जो कि बच्चे को पेट में पालने के लिए जरूरी होते हैं। उस डॉक्टर ने बताया कि हमारे यहाँ ये बीमारी एक लाख में से एक बच्ची को होती है। उसके बाद लीना के सौतेले बाप को बच्ची के साथ ज्यादती करने के शक में गिरफ्तार किया गया, लेकिन कोई सबूत न होने की वजह से उसे रिहा कर दिया गया। जब लीना की मां से पूछा गया तो उसको यह शक था कि एक मेले में कुछ ऐसी रसूमात होती है कि जिस दौरान बच्चे को दूसरे के हवाले कर दिया जाता है, तो हो सकता है कि वहां पर किसी दरिंदे ने इतनी छोटी सी बच्ची के जिस्म को नोच लिया हो, लेकिन इसके मुतालिक कोई साफ सबूत मौजूद नहीं था। पैदा होने वाला बच्चा दस साल की उम्र में तो ये समझता रहा कि लीना उसकी बड़ी बहन है, लेकिन दस साल की उम्र में उसको ये बताया गया कि लीना उसकी बहन नहीं बल्कि वो उसकी मां है। प्यारे दोस्तों, इसके बाद लीना ने शादी तो नहीं की, लेकिन इस बच्चे के साथ वो अपनी जिंदगी गुजारती रही। लीना और उसका जो बच्चा था दोनों सेहतमंद थे, लेकिन चालीस बरस की उम्र में जेराडो को हड्डियों का एक मर्ज लहक हुआ जो कि उसकी मौत का सबब बना और वो चालीस बरस की उम्र में इस दुनिया से चला गया।
जबकि लीना आज भी इस दुनिया में मौजूद है। उसकी एक ही औलाद थी जराडो, जो अब इस दुनिया से रुखसत हो चुकी है। और दोस्तों, अब हम आपको एक नेक शख्स के बारे में बताने वाले हैं, जो पत्थर पर उंगली रखकर उसको सोना बना देता था। दोस्तों, ये वाकया बहुत दिलचस्प है, आप इसे भी Aakhir Tak Jarur देखते रहे। किसी कामिल में एक वली के बारे में मशहूर था कि वो उंगली लगाकर पत्थरों को सोना बना देता था और ये खबर उड़ती उड़ती किसी इंतहाई गरीब शख्स तक पहुंच गई और वह धक्के खाते खाते उस वली तक पहुंच गया। बाबा जी उस वक्त पहाड़ी पर चहलकदमी कर रहे थे। उन्हें अपने पीछे किसी के पांव की आवाज आई। वो मुड़े तो उनके सामने वो जरूरतमंद बुजुर्ग खड़ा था। उसने बाबा जी के पांव पकड़ लिए और अपनी गुर्बत का रोना शुरू कर दिया। बाबा जी ने हंसकर पूछा, <laughs> मैं तुम्हारी क्या मदद कर सकता हूं? उस जरूरतमंद ने एक पत्थर उठाया और बाबा जी को पकड़ाकर बोला कि आप इसे सोने का बना दें, ये मेरे लिए काफी होगा। अब बाबा जी ने पत्थर को अपनी शहादत की उंगली से छुआ और वो आनन फानन में सोने में तब्दील हो गया। जरूरतमंद ने बाबा जी का शुक्रिया अदा किया और वापस चल पड़ा। उसके बाद बाबा जी ने दोबारा चहलकदमी शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद उन्हें महसूस हुआ कि उनके पीछे कोई शख्स चल रहा है। उन्होंने मुड़कर देखा तो वही जरूरतमंद उनके पीछे खड़ा था। बाबा जी ने हैरत से पूछा कि अब क्या मसला है? तो वो बोला कि हुजूर, सोने का ये पत्थर मेरे लिए काफी है, लेकिन मेरे बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा? आप थोड़ी सी मजीद मेहरबानी फरमा दें ताकि मेरा खानदान भी खुशहाली देख सके। बुजुर्ग ने रास्ते के साथ मौजूद चट्टान को छुआ और वो भी चंद सेकंड में सोने में तब्दील हो गई। बुजुर्ग ने उसके बाद हंसकर कहा, ले भाई करमदाद, ये दौलत अब तुम्हारी सात नस्लों के लिए काफी है। वो ये कहकर दोबारा आगे चल पड़े, लेकिन थोड़ी देर के बाद उन्हें फिर महसूस हुआ कि वो जरूरतमंद अभी भी उनके पीछे चल रहा है। अब बुजुर्ग ने जरा सख्त लहजे में पूछा कि अब क्या मसला है? जरूरतमंद बोला, जनाब, मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना चाहता हूं। आपने इतनी मेहरबानी फरमा दी है तो जरा मजीद मेहरबानी फरमा दे। बुजुर्ग को इस बात पर हंसी आ गई और उन्होंने हंसते हंसते अपनी उंगली दाएं बाएं फेरना शुरू कर दी और जरा सी देर में पूरा पहाड़ सोने का हो गया। बुजुर्ग ने कहकहा लगाया और कहा कि लो बेटा, तुम दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन चुके हो, अब जाओ। उसके बाद वो बाबा आगे चल पड़े, लेकिन चंद मिनट बाद उन्हें एक बार फिर से अपने पीछे कदमों की चाप सुनाई देने लगी। उन्हें शदीद गुस्सा आया और वो वापस मुड़े और देखा तो वो जरूरतमंद एक बार फिर से दांत डालकर उनकी तरफ देख रहा है। बुजुर्ग ने पूछा कि अब तुम्हें क्या चाहिए? जरूरतमंद ने दाएं बाएं देखा और थोड़ा सा शर्माया और बुजुर्ग की उंगली को हाथ लगाकर बोला कि जनाब, मुझे आपकी उंगली चाहिए ताकि मैं जब चाहूं जितना चाहूं अपने लिए सोना बना सकूं।
इसलिए मेरे मोहतरम अजीज दोस्तों, ये किसी और की नहीं, ये हम सबकी कहानी है। हम इंसानों को आखिर कितनी दौलत चाहिए होती है, इसका फैसला हम आज तक नहीं कर पाए, क्योंकि ज़रूरतमंद की एक हद होती है और जबकि ख्वाहिश और हवस का कोई अंत नहीं होता, ये वक्त के साथ साथ बढ़ती चली जाती है और यहाँ तक कि इंसान वो उंगली भी मांग लेता है जिससे वो दौलत फूट सकती है। लेकिन सवाल ये है कि क्या उंगली के उसूल के बाद ख्वाहिश रुक जाती है? जी नहीं, ये यहां भी नहीं रुकती, इसके बाद भी ये आगे बढ़ती रहती है, यहां तक कि इंसान खत्म हो जाता है। इंसानी तारीख का सबसे बड़ा सबक ये है कि आज तक हम अपनी ख्वाहिशों का तकमीला नहीं लगा सके। ये इलाम उतना ही होता है, ताहम इंसान अपनी ज़रूरतों का तकलीमा ज़रूर लगा लिया है और ये तकलीमा है पैंसठ हज़ार से लेकर पचानवे हज़ार सालाना डॉलर तक। यानी कि अगर आप दुनिया के बाईस सुपर पावर कम रिहाइश पजीर है, आपका ख़ानदान चार अफराद पर मुश्तमिल है और आपकी आमदनी सालाना पैंसठ हज़ार से पचानवे हज़ार डॉलर है, तो आप फाइव स्टार ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आपकी फिर कोई ख्वाहिश अधूरी नहीं रहेगी। आप घर, गाड़ी, खुराक, इलाज, बच्चों की तालीम और साल में दो मरतबा छुट्टियां की सहूलियत इंजॉय कर सकेंगे। अब इसके बाद दुनिया की किसी नेमत से महरूम नहीं रह सकेंगे। माहिरीन का ख्याल है कि पचानवे हज़ार सालाना डॉलर के बाद दौलत की कोई अहमियत नहीं रहती, ये सिर्फ फिगर अमाउंट बनकर रह जाती है। लेकिन सवाल यह है कि लोग इस हदफ के बाद भी इंतहाई खौफनाक, मायूस, दिमाग जिंदगी क्यों गुजारते हैं? हमारी माइंड चेंजर कम्युनिटी ने इस पर बहुत रिसर्च की। इस रिसर्च के बाद मालूम पड़ा कि हमसे ज्यादातर लोग ज़रूरतें पूरी होने के बाद उस उंगली के पीछे पीछे चल पड़ते हैं। ये हवस में मुब्तला होते हैं और ये दाएं बाएं देखे सुने बगैर दौड़ पड़ते हैं और आखिर में दूसरों के पांव तले कुचले जाते हैं और इस तरह से जिंदगी का सफर खत्म हो जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही अपने अजीज दोस्तों के साथ इसे शेयर करना मत भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, हम आपसे मिलेंगे अगली बार। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, खुदा हाफिज।